दोस्तों हम से जुड़े हैने के लिए subscribe करें हमारे चेनल को और हमारे नियमित अपडेट्स पाने के लिए press करें इस bell बटन को जिससे आपको हमारे सभी नियमित अपडेट्स मिलते रहें बिल्कुल मुफ्त में जै मातधी दोस्तों आपका हमारे चनल में हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे काले तिल से किये जाने वाले कुछ विशेश और अचूप प्रयोग जो काफी लोग नहीं जानते हैं इनकी विशेशताओं के बारे में क्योंकि काफी लोग हम से पूछके रहते हैं कि उन्हें धनहानी बहुत जादा होती रहती है या फिर काम अटक जाते हैं कई बार ऐसा भी होता है कि होते होते बंते हुए कारे भी बिगड़ जाते हैं बंते-बंते कारे रुक जाना इसकी बहुत सी वज़ा हो सकती हैं पर दोस्तो अगर आप काले तिल के अचूप प्रयोग करते हैं तो वो बाधाय और धनहानी तुरंत ही बंद भी हो जाती है किसी भी कारे में अगर रुकावट आ जाती है तो सफलता दूर सी हो जाती है इस इसकी वजह से आप निराश भी हो जाते हैं और अपने कारे को पूरी तरह से सफल नहीं बना पाते हैं। इसलिए, दोस्तों, आपको कभी भी नहीं रुकना चाहिए, और आपको हमेशा ही सफलता मिलती रहे, इसलिए हम अचूक उपाए आपको बताते रहते हैं, जो आप करक भी आपको धन हानी होती है, ऐसा लगता है कि आपके कारे कोई रोक रहा है या बहुत सी बाधाय किसी भी वज़य से हो रही है, तो आपको अपने उपर से काले तिल उतारने हैं, यह आप किसी और व्यक्ति के लिए भी कर सकते हैं, जिसके जीवन में धन से जुड़ी हुई ब धायाती रहती हैं या उसका कुई भी कारे सफल नहीं हो पाता है, तो आप उसके लिए भी कर सकते हैं और या अपने लिए भी कर सकते हैं, इसको करने के लिए दोस्तों आपको अपने सीधे हाथ की मुठी में थोड़े से काले तिल लेने हैं और अपने घर की छट पर जाना लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप इस तरह उतारेंगे तो आपको ओम नमस्षिवाय का जाप करते हुए उतारना है और ओम नमस्षिवाय का जाप करते हुए ही उत्तरदेशा में फैकना है इस प्रकार करने से तुरंथ ही धन्हानी बंद हो जाती है जि हानी बिल्कुल भी नहीं होती है यह बहुत ही अचूक और शक्ति दिखाने वाले प्रयोग हैं दोस्तों जिनको आप जरूर किया करें इसके साथ साथ दोस्तों अगर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके कारे में बहुत सी बादाय आती रहती है वह कोई भी कारे करता है उसे पिल्कुल भी सफलता है नहीं मिल पाती है या फिर वह हमेशा ही परिशान रहता है काफी बार ऐसा होता है कि घर में कोई एक व्यक्ति ऐसा होता है जिसकी वजह से सबी लोग परिशान होते हैं तो उसके लिए दोस्तों आपको काले तिल से जुड़ा हुआ यह उपाय करना चाहिए कि हर शनिवार को थोड़े से काले तिल लेकर और काली उड़द को लेकर काले कपड़े में आपको बांदेना है इसके बाद उस व्यक्ति से साथ बार आपको उटार कर किसी भी शनी मंदिर में शनी देव के चड़नों में इस काले कपड़े को आपको रख देना है ऐसा करने से द व्क्ति के ऊपर से शनी के दुश्परभाव धूर हो जाते हैं और उसको निश्ची थी सफलताई मिलती हैं उसके सभी कारे भी पनने लगते चैसे दुशन भी उस व्क्ति को परेशान नहीं कर पाते हैं। अगर दोस्तों आपके हुए पीपल पर यह दूद अर्पित करना चाहिए ध्यान रखना है दोस्तों आपको ओम नमु भगवते वासु देवाए नमा मंतर का जाब करते हुए ही यह दूद आपको पीपल पर अर्पित करना है यह आपको हर शनिवार के दिन करना चाहिए ऐसा करने से कितना भी लंब बेर समय से चल रहा दूर भागे भी तुरंथी दूर होने लगता है दोस्तो आशा करता हूं दोस्तो आपको हमारी जानकारी पसंद आई होगी अगर दोस्तो आप कुछ पूछना चाहते हैं या आपकी कोई विशेश समस्या है तो आप हमारी वीडियो को लाइक और कमेंट ब जाले मिल सकें तेँ निवादेश प्राइब करते हैं जाले मिल सकें तैने वादेश थाओ करता है